तो वहीं चैत्र नवरात्र के नौमी के दिन सभी मंदिरों में सुबह से ही भक्तों की भारी भीड़ देखने को मिल रही है। श्रद्धालु मंदिर में पहुंचकर मां की पूजा आराधना कर रहे हैं और घर में भी हवन पूजन कर कन्या पूजन करने के बाद अपनी पूजा को समाप्त करेंगे। गोरखपुर के प्राचीन मां काली माता के मंदिर से ग्राउंड जीरो से देखिए हमारे संवाददाता सुशील कुमार की ये खास रिपोर्ट।
इस समय हम काली माता के प्राचीन मंदिर में मौजूद हैं और जो भक्तों की कतार है आप साफ देख सकते हैं। सुबह से ही ये जो लंबी कतार है वो आपको देखने को मिल रही है। लगातार ये लाइनें लंबी हो रही हैं, लेकिन श्रद्धालुओं का जो तांता है वो कम नहीं हो रहा है। लगातार जो श्रद्धालु हैं मां को चुनरी, नारियल और फल के साथ तमाम पूजा पाठ के सामग्रियों को चढ़ा रहे हैं और उनकी आराधना कर रहे हैं। चूंकि बेहद अहम दिन है आज का, चैत्र नवरात्र का नवमी है, ऐसे में आज सुबह से ही हवन पूजन घरों में हो रहा है, मंदिरों पे हो रहा है। हवन पूजन के बाद जाकर के पूरे विधि विधान के साथ पूजा पाठ हो रहा है। जो कि माना जा रहा है कि नवमी के जितने भी 9 दिन व्रत करने वाले जो श्रद्धालु हैं वो कल जो है नवमी के दिन यानी कल जो है पारण करेंगे। आज हवन पूजन हो रहा है। ऐसे में सुबह से जो खड़े जो श्रद्धालु हैं वो माँ की आराधना करने के लिए यहाँ पहुंचे हुए हैं। तमाम जो श्रद्धालु हैं, ये बताइए आप, आज नवमी है, चैत्र नवरात्र का नवमी कितना मायने रखता है और किस तरह से पूजा पाठ करने के लिए आप लोग मंदिरों में पहुंचे हैं?
आज चूँकि नवमी का दिन है, इसलिए हम लोग माँ दुर्गा का पूजा करने के लिए यहाँ पे आए हुए हैं। और चूँकि 9 दिन का लोग व्रत रहते हैं और व्रत के बाद लोग आकर के यहाँ पे पूजा पाठ करते हैं।
बिल्कुल, नवरात्र का नवमी है, ऐसे में तमाम श्रद्धालु पहुंचे हैं। ये बताइए कि आज नवमी है, आप यहाँ दर्शन करने आई हैं, कितना श्रद्धा है माँ का और किस तरह से पूजा अर्चना करते हैं आप लोग?
हमें बहुत श्रद्धा है माता पे, हम बहुत मानते हैं माता जी को। हम दर्शन बड़ी दूर से आए करने के लिए, हमें बहुत श्रद्धा है माता पे, इसलिए आज दर्शन करने आए हैं।
घरों पे भी हवन पूजन होता होगा क्योंकि आज नवमी है।
हाँ, 9 दिन तक पूजा होती है घरों में भी। नहीं।
आप बताइए, आज नवमी है, ऐसे में हवन पूजन भी घरों पे हो रहा होगा, नवरात्र का नवमी है, चैत्र नवरात्र, कितने मान्यता है आज का दिन और किस तरह से आप लोग पूजा पाठ कर रहे हैं?
पूजा पाठ ये बहुत पुराना मंदिर है, इससे हमारी बहुत आस्था है और हम लोग हर साल यहाँ पे आते हैं और घर पे भी करते रहते हैं।
बच्चों को माता साल भर अच्छे से रखें। बस
क्या क्या चढ़ाती हैं आप लोग माता?
चुनरी है, नारियल है, श्रृंगार का सामान है, यही सब है, हलवा है, पूड़ी है, इसी से माँ को भोग लगाया जाता है।
यानी हलवा, पूड़ी और जो भी अपने सामर्थ्य चीजें हैं वो माँ को चढ़ाया जाता है। क्योंकि आज नवमी का नवरात्र का नवमी है और ऐसे में आज हवन पूजन भी होगा, कन्या पूजन भी होगा और एक जो श्रद्धा है मन में वो भक्तों के साथ उनके चेहरों पर नजर आ रही है और निश्चित रूप से आज का दिन सभी के लिए खास है। और कैमरा पर्सन बंटी के साथ सुशील कुमार, India News, गोरखपुर।